जय हिंद दोस्तों, मेरे कक्षा नौवीं के प्रिय छात्रों, महत्वपूर्ण प्रश्नों की इस सीरीज में आज हम पुनः एक से दो प्रश्नों को इस लेक्चर में हल करेंगे। तो यहाँ पर पहला प्रश्न है, सीधा गुणा ना करके 105 गुणा 106 का मान ज्ञात कीजिए। तो हमें यहाँ पर 105 गुणा 106 का मान ज्ञात करना है, लेकिन इसका हमें सीधा सीधा गुणा नहीं करना है, अर्थात हमें बीजीय सर्वसमीकाओं का प्रयोग करके इसको हमें हल करना है। तो यहाँ पर हम सबसे पहले लिखते हैं, यहाँ क्या दिया गया है, 105 गुणा 106। तो यदि हम इसको देखें तो 105, 105 100 से कितना अधिक है, 5 अधिक है, तो हम इसको ऐसा लिख सकते हैं 100 से 5 अधिक, अधिक मतलब धन, कम होता तो ऋण हो जाता, यहाँ पे अधिक है तो धन हो गया। इसी प्रकार हम यहाँ पर देखते हैं कि 106, तो यहाँ पर यदि हम 106 की बात करें तो यहाँ पर 100 से कितना अधिक, 6 अधिक, तो यहाँ पे बीच में गुणा का चिन्ह और यहाँ पे क्या हो जाएगा, 100 धन 6, यहाँ पर 6 अधिक है। तो यहाँ हम देखें कि यहाँ पर 100 है, यहाँ पर 100 है, लेकिन यहाँ 5 है, यहाँ पर 6 है। तो यहाँ पर हमें एक सर्वसम्मिका याद आती है, क्या सर्वसम्मिका, कि x धन a का गुणा यदि हम x धन b से करते हैं तो हमें क्या प्राप्त होता है, x का वर्ग धन a धन b गुणा x धन a गुणा b। तो इस तरीके से हमें एक सर्वसम्मिका पता है। तो हम यहाँ लिखते हैं कि यहाँ पर x का मान क्या हो जाएगा 100, और यहाँ पर a का मान क्या हो जाएगा 5, यहाँ पर b का मान क्या हो जाएगा 6। तो हम लिखते हैं x का मान 100 तो 100 का क्या हो जाएगा, वर्ग हो जाएगा, धन a का मान 5, b का मान 6, और x का मान क्या है 100, 100 का गुणा यहाँ पर धन a का मान क्या है 5, b का मान क्या है 6, तो इनका आपस में गुणा। तो इस तरीके से यदि हम देखें कि 100 का वर्ग करेंगे तो हम चूंकि जानते हैं कि वर्ग में क्या हो जाता है, 100 का दो बार गुणा होगा, तो यहाँ पर 100 का दो बार गुणा होगा तो शून्य कितने हैं 2, तो 2 और बढ़ जाएंगे तो 4 हो जाएंगे। धन यहाँ पर देखते हैं 6 और 5 क्या हो जाएगा 11, 11 हो जाएगा और 11 का गुणा 100 में होगा, हम देख लेते हैं तो 11 यहाँ पर आ गया ये और 100 का गुणा, अभी रुक जाते हैं, धन 6 पंचे 30, ये तो हमने कर लिया।
तो यहाँ हम देखते हैं कि यहाँ पर इसको लिख देते हैं धन ग्यारह का गुणा एक से करेंगे तो ग्यारह एक कम ग्यारह और दो शून्य धन तीस। अब इनको हम आपस में जोड़ लेते हैं, तो यदि हम इनको आपस में जोड़ेंगे तो जीरो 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 आ जाएगा, शून्य आ जाएगा। यहाँ तीन है, यहाँ शून्य है, यहाँ शून्य है तो तीन आ जाएगा। यहाँ पर, यहाँ पे तो अब कुछ नहीं है, यहाँ पर एक है, यहाँ पर शून्य है तो एक आ जाएगा यहाँ पर। अब यहाँ पर क्या है, एक है, यहाँ पर क्या है, शून्य है तो एक आ जाएगा, और यहाँ पर क्या है, एक है तो एक आ जाएगा। तो इस तरीके से हमें क्या मिल जाएगा, ग्यारह हजार एक सौ तीस। अर्थात हम कह सकते हैं कि एक सौ पाँच का गुणा यदि हम एक सौ छः में करते हैं तो हमें ग्यारह हजार एक सौ तीस प्राप्त होता है। तो इस तरीके से हम इसको सीधा गुणा ना करते हुए सर्वसम्मिका का प्रयोग करते हुए इसको हम हल कर सकते हैं। यहाँ अगला प्रश्न है, प्रसार कीजिए या प्रसारित कीजिए चार ए ऋण दो बी ऋण तीन सी के ऊपर दो की घात लगी हुई है। इसका हमें प्रसार करना है। तो हम चूंकि लिखते हैं यहाँ, यहाँ हमें क्या दिया गया है, चार ए ऋण दो बी ऋण तीन सी का वर्ग। इसको हमें प्रसारित करना है। तो चूंकि हम इसके लिए एक सर्वसम्मिका जानते हैं, वह सर्वसम्मिका क्या है, चूंकि x धन y धन z के ऊपर दो की घात लगी होती है तो इसके लिए एक सर्वसम्मिका होती है। कुछ नहीं, इस बहुत सरल है। X का वर्ग, वर्ग लगा हुआ है तो x का वर्ग कर देना है, धन y का वर्ग कर देना है, धन z का वर्ग कर देना है। साथ ही हमें लिखना है यहाँ पर धन दो लेके चलना है, दो x और y का गुणा करना है आपस में, धन दो, अभी x y का गुणा किया, अब y z का करेंगे तो दो वाई जेड आ जाएगा यहाँ पर, धन दो, अब वाई जेड का गुणा होने के बाद क्या बचा, z और x, तो जेड एक्स का गुणा। तो इस तरीके से हम एक सर्वसम्मिका को जानते हैं, बीजीय सर्वसम्मिका को हमें याद रखना है। तो यहाँ पर यदि हम एक्स वाई जेड की तुलना यदि हम इस समीकरण से करते हैं जो हमें दिया गया है, तो हमें x का मान क्या मिल जाएगा, चार ए। तो हम लिख सकते हैं इसलिए x का मान यहाँ से क्या हो जाएगा, चार ए। Y का मान क्या हो जाएगा, ऋण दो वी, और यहाँ पर z का मान क्या हो जाएगा, ऋण तीन सी। तो इस तरीके से हमें x y z के मान प्राप्त हो जाएंगे और हम इन मानों को इस सर्वसम्मिका में रख देंगे। तो हम यहाँ रखते हैं तो हमें क्या मिल जाएगा, चार ए धन दो, बाई का मान क्या है यहाँ पर? दो बी, दो बी का धन जेड का मान क्या है? ऋण तीन सी, ऋण तीन सी और इनका वर्ग बराबर, बराबर करेंगे तो x का मान क्या है? चार ए, तो हम यहाँ पर लिखते हैं चार ए का वर्ग धन y का मान क्या है? ऋण दो बी का वर्ग धन z का मान क्या है? ऋण तीन सी का वर्ग धन, अब यहाँ पर हम देखते हैं दो, x का मान क्या है? चार ए, y का मान क्या है? ऋण दो बी धन दो, y का मान क्या है? ऋण दो बी और z का मान क्या है? ऋण तीन सी। इसी प्रकार से धन दो, z का मान क्या है? ऋण तीन सी और x का मान क्या है? चार ए। तो इस तरीके से हमें इनकी वैल्यू को रखना है। यहाँ हम इसको हल करेंगे तो हमें मिलेगा चार का यदि हम वर्ग करेंगे तो क्या हो जाएगा? चार चौको सोलह, तो सोलह ए ए का ए वर्ग। इसी तरीके से यदि हम देखें ऋण दो का जब वर्ग करेंगे तो ऋण ऋण धन हो जाएगा, दो दूनी चार हो जाएगा, तो धन चार और बी का क्या हो जाएगा? वर्ग हो जाएगा। इसी तरीके से तीन का हो जाएगा ऋण तीन का, तो ऋण तीन का तीन का नौ सी वर्ग। इसी तरीके से यदि हम यहाँ देखें इनका आपस में गुणा करें तो क्या मिलेगा? दो का गुणा चार से होगा तो चार दूनी आठ, और आठ का गुणा दो से होगा तो आठ दूनी सोलह, लेकिन ऋण का चिन्ह लगा हुआ है यहाँ तो ऋण सोलह, तो क्या हो जाएगा? ऋण सोलह। अब यहाँ हम देखते हैं यहाँ पर ए भी है और बी भी है, तो ए और बी का गुणा हो जाएगा तो ए इंटू बी हो जाएगा। इसी तरीके से हम यहाँ देखते हैं कि दो का गुणा ऋण दो से होगा तो दो दूनी चार, ऋण चार, और ऋण चार का गुणा ऋण तीन से होगा तो चार तीन बारह और ऋण ऋण धन, तो क्या हो जाएगा? धन बारह। और यहाँ पे क्या है? बी और सी, बी और सी का गुणा बी इंटू सी में लिख देंगे हम। इसी तरीके से हम यहाँ देखते हैं दो का गुणा ऋण तीन से होगा तो तीन दूनी छः, ऋण छः, और ऋण छः का गुणा चार से होगा तो छः चौको चौबीस, तो और क्या आ जाएगा? ऋण चौबीस। तो इस तरीके से हमें ऋण चौबीस मिल जाएगा और यहाँ पे सी और ए का गुणा हो जाएगा। तो इस तरीके से हम यहाँ देखते हैं कि हमें जो ज्ञात करना था यहाँ पे भी हम लिख सकते हैं, इसलिए हम कह सकते हैं कि चार ए ऋण दो वी हो जाएगा, ऋण तीन सी का वर्ग जो है उसको हमने प्रसारित किया, प्रसार किया तो हमें मिला सोलह ए वर्ग धन चार वी वर्ग धन नौ सी वर्ग ऋण सोलह ए वी धन बारह बी सी ऋण चौबीस सी ए।
तो यहाँ पर हमें इस तरीके से इसको प्राप्त हो जाता है। साथ ही आप अभ्यास हेतु महत्वपूर्ण प्रश्नों को लिया गया है जो कि विगत परीक्षाओं में प्रश्न पूछे जा चुके हैं। यहाँ पहला प्रश्न है x धन दो वाई धन चार जेड का वर्ग, इसको हमें प्रसारित करना है, प्रसार करना है। दूसरा प्रश्न है ऋण दो एक्स धन तीन वाई धन दो जेड का वर्ग, इसको भी हमें प्रसारित करना है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये विगत परीक्षाओं में पूछे गए हैं। अर्थात यह प्रश्न जो है वार्षिक परीक्षा 2021 के लिए महत्वपूर्ण हो सकते हैं, इसलिए इन प्रश्नों को आप जरूर हल करें। यदि कोई परेशानी होती है तो कमेंट करके बतलाएं और जो भी परेशानी है उसको हमसे पूछ सकती हैं। आप हमारे YouTube channel MathsHelp को सब्सक्राइब करें और हमारे मैथ्स ग्रुप व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो आप हमारे अठासी सात सौ अठासी उनचास तीन सौ निन्यानवे पर एसएमएस करें, हम आपको उस ग्रुप से जोड़ सकते हैं, या फिर हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई लिंक के माध्यम से आप हमारे मैथ्स ग्रुप से जुड़ सकते हैं। धन्यवाद।